आज का जो अबडेट है वह गूगल की तरफ से है और ये बात जानकर आपको बहुत ही खुशी होगी और मैं आपको बताने वाला हों कि वह न्यूस क्या है तो ये जो अबडेट है वह गूगल की तरफ से है और Google ने अपने location जो map होता है, navigation map जो होता है, location के साथ उसे finally bikes के लिए two wheelers के लिए भी launch कर दिया है, यानि कि अगर आप सबसे ज़्यादा गर bike ride करते हैं या आपको traveling पसंद है bike पे या scooters पे या motorcycle पे आप ज़्यादा जाते हैं या आप job करते हैं जैसे कि pizza delivery होती है, parcel delivery होती है, उनके लिए ये काफी अच्छी चीज होगी, तो guys आपके लिए ये बहुत अच्छी चीज आई है कि आप अब navigation के through easily अपनी एक location से दूखी location पे पहुश सकते हैं, और ये काफी अच्छी चीज दी गई है Google की तरफ से, क्योंकि अभी तक सिर्फ और सिर्फ Google navigation के अंदर आप अपनी location को on करते ही, आप navigation की through एक location दूसरी location पे जा सकते हैं, वो भी easily, अब आपको कोई भी problem नहीं होगी, और easily अपने bike पे ride करते होगी, आप easily जा सकते हैं, और अपने point तक reach कर सकते हैं, यहाला कि आपको ये update जाके play store पे करना होगा, और वहां से update करने के बाद आप ये feature को enable कर पाएंगे, enable करने के बाद आप easily इस feature को use कर सकते हैं, play store पे करने के बाद, और यह जो version आएगा इसका, यहाँ पे वो आपको मिलेगा Android का, 9.67.1 version, और यहाँ से जाके आपको ये update करना है Google के अंदर, तब जाके आप ये Google map के अंदर जाके navigation वाला feature, use कर सकते हैं, और ये आपके लिए काफी मददगार साबित होगी, अगर आपको ये information अच्छी लगी हो, और आपके ये काम की चीज है, तो जरूर में चैनल को subscribe करें, और like करें वीडियो को, जाए ज़्यदा शेयर करें, और comment box में अगर आपकी कोई भी queries हो, तो please जरूर मुझसे पूचें, thank you from Techno Club